इस वीडियो में बताने वाले हैं पोस्ट मैट्रिक scholarship का जो फॉर्म आपको भरा जा रहा है, तो तीन चार आपके लिए अपडेट आया हुआ है। जैसे एज फॉर एग्जांपल अगर आप एस सी एस टी का फॉर्म भर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जो नो रिकॉर्ड फाउंड बताता है जब आप लॉगिन करने जाते हैं, और उस कंडीशन में इसका अंतिम तिथि भी बढ़ा दिया गया है। और आपको बी सी ई बी सी का जो कि फॉर्म अनुमानित के तौर पर कब से भरा जाएगा, और उस कंडीशन में आपका जो कि नो रिकॉर्ड फाउंड, आप जो कि एस सी एस टी से हैं, जो कि आपको ई बी सी भी आएगा बी सी का, तो उसमें भी आपको लिखेगा। तो इसका क्या कारण है, इससे आपको कैसे बचना है, या आपको नो रिकॉर्ड फाउंड नहीं बताए, इसके बारे में जानकारी आपको देने वाले। तो चलिए शुरू करते हैं। पोस्ट मैट्रिक scholarship का जब फॉर्म इस वेबसाइट पर जब आप आ रहे हैं तो देख रहे हैं कि यहाँ पर डेट जो आपको मेंशन कर दिया गया है, पहले आपको यही डेट था पाँच बारह दो हज़ार बाईस का, अब आपको जो कि इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक इसमें कर दिया गया है। और उस कंडीशन में आप जैसे यहाँ पे एस सी एस टी वाले का जो भी फिलहाल बताया जा रहा है, आप रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन करने जाते हैं तो नो रिकॉर्ड फाउंड आपको बताता है। तो उस कंडीशन में आप जो कि है पोस्ट मैट्रिक का फॉर्म, जैसे आप मैट्रिक और इंटर का भी आप भर रहे थे फॉर्म, जैसे आपको scholarship के तौर पर जो प्रोत्साहन राशि आपको दिया जा रहा था, तो उसमें भी आपको यही बात लिख के आता था अगर आप रजिस्ट्रेशन करते थे तो उसका जो कि वेरिफिकेशन का एक निर्धारित टाइम दिया गया था। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो कि एक से डेढ़ महीना बाद सबको वेरीफाई किया गया। जैसे यहाँ पे आधार कार्ड का नाम, जो डेट ऑफ बर्थ आप डाले हुए हैं, बैंक अकाउंट डाले हुए हैं, सारे का इसमें रिकॉर्ड चेक किया गया था। उसके बाद एक्सेप्ट करके आपका जो कि आईडी और पासवर्ड के दौरान आपको उस वेरिफिकेशन का आपको बता दिया जाता था कि जो कि आप लॉगिन आप दोबारा से कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जब आप इस रजिस्ट्रेशन करते हैं एस सी एस टी के जो अप्लाई किए थे तो आपको नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है, तो आपको इंतजार करना है। बहुत लोगों का कहना है कि वेबसाइट का एरर है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार वेबसाइट का एरर नहीं है, क्योंकि इसका जब वेरिफिकेशन हो जाएगा तो उस कंडीशन में आपका जो कि है नो रिकॉर्ड फाउंड हट जाएगा, वहाँ पे अंडर प्रोसेस लिख के आ जाएगा, या जो कि आपको यूजर आईडी पासवर्ड भी आ जाएगा, आपको बता देगा कि आप इसमें क्लिक करके आप आगे जो कि फॉर्म को भर सकते हैं। तो उस कंडीशन में आपको थोड़ा दिन इंतजार करना है। आपको जो कि मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार वेबसाइट का जो कि एरर चार्ज दस परसेंट तक हो सकता है कि वेबसाइट का एरर हो, नाइन्टी परसेंट इसका जो कि वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका प्रोसीड हो जाएगा कि आपको पी एफ एम एस आपका अकाउंट वेरीफाई होगा, आधार कार्ड वेरीफाई होगा, सारे चीज़ आपका वेरीफाई हो जाएगा, तब जाकर आप अप्लाई जो कि कर सकते हैं। या आपको जो कि दूसरा इसमें डाटा आप अपलोड भी कर सकते हैं, जो आपका पर्सनल डाटा के साथ साथ जो कि आपका डॉक्यूमेंट भी आप अपलोड कर पाएंगे, जिससे आपको जो होता है ग्रेजुएशन का हो या जिस लेवल में होगा, सारे का मैंने लिस्ट पहले बता दिया है किस किस आदमी को कितना जो कि पैसा आएगा। तो ये था आपको एस सी एस टी वाले के लिए जिनका नो रिकॉर्ड फाउंड बताता था। अब आपको बहुत लोगों का कमेंट आता है बीसी और ईबीसी का फॉर्म में कब भरा जाएगा, तो ये जो कि अभी नोटिस जारी नहीं किया गया है बीसी और ईबीसी का। जैसे यहाँ पे सर्वर पर इतना ज़्यादा लोड पड़ता है जो कि पोस्ट मैट्रिक वाला है, जो कि बिहार का कोई भी साइट आपका सरकार द्वारा बनाया जाता है एनआईसी के थ्रू, तो इनका जो कि सर्वर जो कि काफ़ी जो कि कमज़ोर होता है, जो कि एक एक करके जो कि आपको इसमें फॉर्म को फिलअप किया जाता है। जैसे किसान रजिस्ट्रेशन का बात करें तो आपको उस कंडीशन में छः सौ नौ कर दिया गया था, आज भी वही जो कि चलता है। तो इसमें भी आपको थोड़ा बहुत सर्वर का एरर है, तो आपको एक एक करके फॉर्म भरा जाएगा। जैसे इसका एस सी एस टी का फॉर्म भरना बंद हो जाएगा तो हो सकता है आपको ई बी सी का ही बी सी का फॉर्म आपको खुल के आ जाएगा, तो उस कंडीशन में आप भर पाएंगे। लेकिन अभी तक एक भी आदमी का जो कि है एस सी एस टी का फॉर्म नहीं भरा गया है, तो आपको अनुमान लगा लेना है कि बी सी और ई बी सी का डेट आपको कब तक आएगा। यही था आपको तीन चार अपडेट जो मैं आपको बताने की बिल्कुल कोशिश किया हूं कि आपका एस सी एस टी का जिस कंडीशन में नो रिकॉर्ड फाइंड बताया था लॉगिन के तौर पर, बी सी बी सी का डेट कब आएगा और आपको अंतिम तिथि जो कि आपको बढ़ा दिया गया है। और अभी भी इस वीडियो संबंधी किसी भी तरीके का प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं हूं Raj Sharma, फिल्म तो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।